Indian voteridcard को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपना मोबाइल फ़ोन या डेस्कटॉप की किसी भी ब्राउज़र ओपन करना होगा। मैं अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया। ओपन करके सबसे पहले ये वाला वेबसाइट पे आना होगा, जिनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे रखा हूँ। ये ऑफिशियल वेबसाइट है और ओपन होते ही सबसे पहले आपको यहाँ पर साइन अप कर लेना होगा। अपना मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी से साइन अप करके एक पासवर्ड क्रिएट करके साइन अप करना होगा। और साइन अप जब हो, हो जाएगा तो इस तरह से आपको साइन इन करना होगा। साइन इन करके मोबाइल नंबर और पासवर्ड देके साइन इन करके नीचे इस तरह से देखिए कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा फिल करके रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना होगा। याद रखना आपकी voter ID card mobile number के साथ लिंक होना चाहिए। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो किस तरह से मोबाइल नंबर लिंक किया जाता है उनका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो चलिए मेरा यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। ओटीपी को मैं यहाँ पर देख के फिल कर दिया। फिल करके यहाँ पर देखिए वैलिडेट एंड लॉगिन इनके ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक होते ही इंटरफेस इस तरह से देखने को मिलेगा। आप ध्यान से देखिए ये वाला वेबसाइट जिनका लुक्स कुछ इस तरह से होगा। आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके जाना होगा। स्क्रॉल करके यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो voter id card download होगा वो लेटेस्ट मॉडल वाला voter id card download हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा है ई एपिक डाउनलोड। आपको सीधे ई एपिक डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं ई एपिक डाउनलोड इनके ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही voter id card को डाउनलोड करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, एक एपिक नंबर और दूसरा रेफरेंस नंबर। अगर आपके पास रेफरेंस नंबर है तो यहाँ पर क्लिक करके आप रेफरेंस नंबर इनपुट करके डाउनलोड कर सकते हो। तो मेरा एपिक नंबर है ऑलरेडी पुराना वाला जो voter card है उनका एपिक नंबर देख के मैं यहाँ पर अपना एपिक नंबर को मैं voter id card देख के मैं यहाँ पर टाइप कर दिया। EPIC card number voter ID card के ऊपर देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर बोला गया सिलेक्ट स्टेट, तो इनके ऊपर क्लिक करके आप अपना राज्य या स्टेट को आप चूज़ कर सकते हो। मैं अपना स्टेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट होते ही साइड में देखिए सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च के ऊपर क्लिक कर दिया। सर्च के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर EPIC card number, name, address, father's name के साथ दिख जाएगा। और उसके बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके जाना होगा। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर देखिए हाँ, बोला गया आपकी मोबाइल नंबर अपडेट होना चाहिए। तो मेरा मोबाइल नंबर ऑलरेडी अपडेट है। तो यहाँ पर देखिए सेंड ओटीपी, जिनका मोबाइल नंबर लास्ट डिजिट ये वाला है, सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर दिया। ओटीपी के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर बोला गया इंटर ओटीपी, अपना मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी आ चुका है उस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर दिया। फिल करते ही साइड में देखिए वेरीफाई, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना होगा। वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर दिया। ओटीपी मेरा थोड़ा गलत हो गया, तो चलिए मैं फिर से यहाँ पर ओटीपी को री एंटर कर रहा हूँ। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ कम से कम एक लाइक ज़रूर देना। तो चलिए मैं अपना ओटीपी को यहाँ पर फिर से री एंटर कर दिया। री एंटर होते ही साइड में देखिए फिर से वेरीफाई की ऑप्शन दिख रहा है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर दिया। वेरीफाई के ऊपर क्लिक करते ही कुछ इस तरह से देखिए मेरा ओ टी पी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो चुका है। आप यहाँ पर देखिए नीचे डाउनलोड एपिक, इनके ऊपर क्लिक कर दिया। क्लिक होते ही साइड में देखिए पीडीएफ फाइल में ये डाउनलोड हो चुका। इसे मैं ओपन कर लिया। ओपन के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए पीडीएफ फाइल कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इनके ऊपर क्लिक करते ही आपकी voter id card एकदम नई मॉडल पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यही मेरा Indian voter ID card है, जिनका लुक कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इसे आप पीवीसी प्रिंट सपोर्टेड प्रिंटर के थ्रू आप पीवीसी में भी आप प्रिंट कर सकते हो या आप इसे कलर प्रिंट भी कर सकते हो। और ये वाला कार्ड को आप कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर देना। Thanks for watching.